बहुत सुन्दर एक अनुभव बता रही हूँ एक साधी का गुरुदे बंबई पधारे उन्होंने दिक्षा ली खत्री समाज होता है उस समाज से थी हूँ साधी लीला शा गांधी धाम से जुड़ी हुई वे थी लेकिन बापो जी बंबई पधारे तो सत्संग सुन्खे गदगद हो गई और बापो जी को गुरु रुप में धारण किया नियम की इतनी पक्खी के एक बार उनका पती नियम ना करे पर वो नियम कर जाए और कई बार उनके पती नियम नहीं करते थे तो देखती थी कि इन्होंने माला नहीं गुमाई है तो वो उनकी माला करके बापो जी को कहती थी कि मैंने इनकी भी कर ली जैराम जी की अब आप ऐसा मत सोचना हां कि हमारी कोई कर ले लेकिन वो पती के प्रती भाव था उनका कई बार उनका जब करके दे देती थी पर बापुजी को कहती थी सुईकार कीजेगा मैंने इनका भी कर दिया हलाकि इस संभव नहीं है पर उनका था ऐसा कुछ समय बदला के उनके पती के सिर के दाएं भाग में दर्द हुआ चोटी मोटी दवाईयां दी गई बाम लगाया गया रात को ठीक हो जाएगा पर सुबह ये वाला भाग सुजन में आ गया तीन चार दिन में तो दॉक्टरों ने कहा कि सिटी स्केन करना पड़ेगा सिटी स्केन करवाया तो पता चला कि गाठ बन गई है सिर में ट्यूमर बन गया और ऐसी स्थिती में बन गया था कि आयर वेदिक उपचार उनके लिए संभव नहीं थी डॉक्टरों ने का कि गाठ निकालनी पड़ेगी ये प्रसंग उन बहन ने मुझे बताया कि ऐसा समय का प्रभा कि पंदरा दिन में तो हमको मंबई में ओप्रेशन करवानी पड़ी का जब ओप्रेशन थेटर में जा रहे थे तो उनकी जब की माला उनके गले में डाल दी छे गंटे ओप्रेशन चला मस्तिश का दाया भाग और जितनी देर ओप्रेशन चला उतनी देन ये खतरी बहन ने बाहर बापुजी का सुरूप रखा और आसन लगा के जब किया और कहा के बापुजी मेरा सुवाग अब आपके हाथ में मा मिर्टिंजे का जब गुरु मंत्र का जब और जो कान में पहने थे उन्होंने बूटी वो जब करते करते निर्ने ले लिया कि मेरे सुवाग की निशानी है बापु ये मैं आप श्री को अरपन करती ये मनी मन उन्होंने जब करते करते संकल्ब किया बिना अन्यजल लिये छे घंटे सतत्राटक और जब के साथ उन्होंने अपना प्राथना में गुरुदेव के चर्णों में बंदन रखा छे घंटे बाद जब डॉक्टर भाहार आये हैं तो कहा है चिंता ना करें ओप्रेशन बिल्कुल ठीक है एक आद गंटे बाद डॉक्टरों ने उनको उनके ऑफिस में बुलाया और कहा कि हम दो तीन बार बहार आये थे ये आप क्या कर रहे थे ये राउंड राउंड क्या कर रहे थे तो कहा राउंड राउंड नहीं है वो माला है हम जब कर रहे थे तो ये दाड़ी वाले बाबा तो कहा ये हमारे गुरुजी हैं तो कहा जो भी आप कर रही थी और जो भी आपके संथ हैं आज ऑपरेशन का पार होना बहुत कठिन था तीन साड़े तीन गंटे के बाद तो हम लोग हार चुके थे कि शायद अब हम नहीं बचाय पाएंगे लेकिन पता नहीं अचानक से क्या हुआ कि हमें फिर कुछ ऐसा स्थान मिल गया जो हम लोग ऑपरेशन करने में सकसिस हुए छे गंटे जरूर लगे हैं पर यह आपने जो मंत्र किया है न और इज़े आपके बापू है महराज है इनकी किरपा से आपके पती बिलकुल ठीक हो किया जाको राखे साइन मार सके न कोई और आज भी उनके पती जीवित है बहुत बड़ा कठ है माथे में और उस दिन के बाद कुछ ऐसी पल्टी कि कभी बहन माला नहीं करे तो उनके पती माला कर लेते का नहीं इसी माला ने मेरी रक्षा की तो अब कभी कभी उल्टा हो जाता है तो जप जो है भक्ति जो है वो गुरुदेव का अनन्त अनन्त प्रशाद है कैसी भी परिस्थितियों में हो लेकिन प्रयास करें के जप न छूटे और ये गुरुदेव ने जो हमें विरह बक्ति दी है गोपियों के जैसे कैसी भक्ति होगी सोचो नंद बाबा और माता यशोदा की पाल पोस के काना को खुब लाट प्यार से बढ़ा की है और इतने नठखट काना इतने नठखट के मा यशोदा उनकी एक भी लीला बोल नहीं सकती थी इतनी सुन्दर लीला और ऐसे नंद बाबा और माता यशोदा को भी अन्त में कुरक्षेत्र में युद्ध संपन होने के बाद बुलाया है पिछले साथ वर्षों से जो भी गुरुदेव के पास दर्शन करने गए है बापुजी ने अगर उनको कोई वचन दिया है बापुजी ने अगर उनको कुछ उत्तर दिया है तो वो एक ही उत्तर है कि मैं बहुत जल्दी बोलिए आ रहा हूं तीन चार साल तो सब लोग बापुजी आ रहे हैं बापुजी आ रहे हैं लेकिन कुछ समय पहले तो लोग पूछने लग गए बापुजी बहुत जल्दी कब तो बापुजी हमारे गुरुजी बोले बहुत जल्दी माने वो भी बहुत जल्दी फिर सादक चुप तो ये तो काना को ही पता था जब काना मथुरा जा रहे थे ना कंसवद के लिए तो यशोदा ने पूछा था दोनों हाथ गाल पे रखके सिर पर प्रेम करते हो पूछा था का ना फिर कब मिलेगा तो का मा बहुत जल्दी और वो बहुत जल्दी कुर्खशित्र में पूरा हुआ नहीं समझ पाई थी यशोदा कि यह जाते जाते मुझे विरह भक्ती का दान दे रहा है ऐसा दिन नहीं दो यशोदा ने किसी बाल गोपाल को माखन न खिलाया ऐसा दिन नहीं जितनी स्वां से चली हो और यशोदा ने कृष्ण को याद न किया प्रेमा भक्ती जरूर थी लेकिन विरह भक्ती में यशोदा गई और आखरी में पूरा करती उस भागवत के प्रसंखो जब उधव जी मिलने आये थे न नंद बाबा और मा यशोदा से तो यशोदा मैया का हाथ पकड़ की पूछा था कि मैं द्वारी का जा रहा हूं कुछ कहना है यशोदा मैया ने उधव का हाथ पकड़ा और कहा है कि काना को कहना कि वहाँ कोई सेवा हूना सफाई की तो उसी में मुझे रख दे क्योंकि मैं सफाई की सेवा करूंगी काना आएगा जाएगा तो मैं कम से कम दिवस में दो तीन बार काना के दर्शन तो कर लिए ऐसा यशोदा ने संदेश बिजवाया था उधव ने जब ये संदेश बोला तो काना ने उधव का मूँ बंद कर दिया था कि बस आगे मत बोलना तो यह संदेश ले कैसे आया मैया ऐसी बात कैसे बोल सकती है का वो कहीं कि कुछ आपके द्वारिका के नियम है जो तो हम वह नहीं आ सकते, तो हमें सफाई में रख दीजी, कि राजादीश आपके दर्शन तो कर पाएंगे, और हम कैसे लिखें बापुजी को, कि हमें भी वहाँ सफाई में ही रख दीजी, हमें भी वहाँ कोई सेवा ही दे दीजी, और ऐसे लिखें, तो क्यों न ये लिखें, कि ये व्यास पीटा आपका इंतजार कर रही है, लाखों करोणों को दर्शन हो जाएंगे, जो आप श्री हमारे भावनाओं को स्विकार कर लेंगे, तो आज गुरु चर्णों में प्राथना कर रहे हैं, कि हमारे आखों के आशु सोक रहे हैं, हमारी विरह भक्ती, आप श्री के चर्णों में अरपन हैं, और आज दोनों हाथ जोड़कर, आपको प्राथना है, बापुजी यह आपका प्रेम है, जो सादकों को खीच के ला रहा है, यह आप श्री की बरसाई हुई किरपा है, जो हम सब को बांद के बैठी हैं, और गुरु चर्णों में प्राथना कर रहे हैं, कि सदे गोपियों की तरह, गौालों की तरह, माय शोदा और नंद बाबा की तरह, उधवजी की तरह, सुदामा की तरह, बाई मीरा की तरह, हमारी भक्ति, शन शन, आप श्री के चर्णों में, आप श्री के वच्णों में बढ़ती रहें, बढ़ती रहें, बढ़ती रहें, कभी तो भनक पड़ेगी दयान दी के कान, जो आएंगे मेरे श्री भगवान, कभी तो भनक पड़ेगी मेरे गुरुदेव के कान, आएंगे मेरे सद्गुरु भगवान, चंदन का तिलक लगाऊं, केसर का तिलक लगाऊं, छप्पन भोग सजाऊं, मैं वारी वारी जाऊं, जब आएं मेरे श्री भगवान, जब आएं मेरे सद्गुरु भगवान, उन राहों को सजाऊं, उन गलियों को सजाऊं, हिर्दय के भावों को विचाऊं, रंगोलियां बनाऊं, पल-पल, शन-शन, तिरी राह निहारूं, आओ मेरे भगवान, आओ मेरे श्री सद्गुरु भगवान, तेरी राह निहारे, आओ मेरे भगवान, आओ मेरे श्री सद्गुरु भगवान. आम नाम भगवते वासुदे आम नाम भगवते वासुदे वाय आम नाम भगवते वासुदे वाय वासु दिवाय वमनामूद भगवते प Guitar अस्व दिवायन ओम नमों भगवते वासुदेवाय कर दो दो कि अपवते वासुदेवाय